कार्डेटा वर्गीकरण के इस चार्ट को देखिए, इसमें कार्डेटा संघ को दो मुख्य भागों में बांटा गया है। कौन कौन से भाग हैं? पहला है एक्रेनिया और दूसरा है क्रेनिएटा। देखिए, एक्रेनिया को प्रोटोकार्डेटा भी कहते हैं और क्रेनिएटा को वर्टिब्रेटा भी कहा जाता है। इनमें से जो एक्रेनिया है, एक्रेनिया में ऐसे जंतु रखे गए हैं जिनमें क्रेनियम नहीं था, मतलब जिनमें खोपड़ी नहीं थी, या कह लीजिए कि जिनमें कपाल नहीं पाया जाता था, इसीलिए इन्हें एक्रेनिया कहा गया क्योंकि इसमें क्रेनियम नहीं पाया जाता है। लेकिन क्रेनिएटा में ऐसे जंतु रखे गए हैं जिनमें क्रेनियम था, मतलब इनमें खोपड़ी पाई जाती थी या कपाल पाया जाता है, इसीलिए इसे क्रेनिएटा कहा जाता है क्योंकि क्रेनियम इसमें उपस्थित है। और अब इधर एक्रेनिया या प्रोटोकार्डेटा को तीन उपसंघों में बांटा गया है, हेमिकार्डेटा, यूरोकार्डेटा और सिफेलोकार्डेटा, जिसमें से इन तीनों उपसंघों का फुल डिटेल मैंने पिछले लेक्चर में समझाया हुआ है, चाहे वो इनके लक्षण को लेकर के हो, चाहे वो इनके जंतुओं को लेकर के हो, उनकी संरचना, उनका जो कुछ भी है टोटल जानकारी मैंने समझाई हुई है, खासकर हर्डमानिया और एम्फीऑक्सिस या ब्रैंकियोस्टोमा के बारे में। यदि आप लोग वो वीडियो नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल पर जाकर के देख लीजिए, अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो आज के वीडियो में क्रेनिएटा या वर्टिब्रेटा को डिटेल से समझाएंगे, तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए अब देखिए, मैंने बताया कि क्रेनिएटा में खोपड़ी या क्रेनियम वाले जंतुओं को रखा गया है जिनमें खोपड़ी पाई जाती है, और एक्रेनिया में बिना खोपड़ी वाले जंतु थे जिनमें क्रेनियम नहीं था या उनमें क्रेनियम नहीं रखा गया था। इसी प्रकार से क्रेनिएटा में जो नोटोकार्ड है यह केवल भ्रूण अवस्था में पाई जाती है। जो क्रेनिएटा है इसमें नोटोकार्ड केवल भ्रूणा अवस्था में पाई जाती है, कुछ को छोड़कर, और भ्रूणा अवस्था के बाद ये कशेरुक दंड में बदल जाती है या वर्टिब्रल कॉलम में बदल जाती है। जबकि जो एक्रेनिया था उसमें नोटोकार्ड ही पाई जाती है, पूरे जीवन में नोटोकार्ड ही पाई जाती है, कशेरुक दंड नहीं पाया जाता था। अब देखिए, जो समूह क्रेनिएटा है या वर्टिब्रेटा है इसे दो उपसंघों में बांटा गया है, एक तो एग्नेथा और दूसरा नैथोस्टोमेटा। तो इन दोनों में से जो एग्नेथा है इसके जंतुओं में मुख के अंदर वास्तविक जबड़े नहीं होते हैं। एग्नेथा है इसमें जो जंतु पाए जाते हैं उनके मुख के अंदर वास्तविक जबड़े नहीं होते हैं, केवल कूट जबड़े पाए जाते हैं। कूट जबड़े, कूट का मतलब है केवल फाल्स जा पाए जाते हैं, फाल्स जा। जबकि जो नैथोस्टोमेटा है इसके मुख में यानी इसके जंतुओं के मुख में वास्तविक जबड़े पाए जाते हैं, ट्रिउजा पाए जाते हैं। तो एग्नेथा के जंतुओं में वास्तविक जबड़े नहीं होते हैं, जबकि नैथोस्टोमेटा में वास्तविक जा पाए जाते हैं, वास्तविक जबड़े पाए जाते हैं। दूसरी चीज, एग्नेथा में युग्मित उपांग नहीं होते हैं। युग्मित उपांग मतलब एग्नेथा में जोड़ीदार उपांग नहीं पाए जाते हैं, जबकि जो नैथोस्टोमेटा है, नैथोस्टोमेटा में जोड़ीदार उपांग होते हैं, युग्मित उपांग पाए जाते हैं। अब एग्नेथा के अंतर्गत केवल एक वर्ग है, साइक्लोस्टोमेटा। एक वर्ग रखा गया है साइक्लोस्टोमेटा, और इसके जो जंतु होते हैं वो समुद्री होते हैं, समुद्र में पाए जाते हैं, और उनमें पखने भी नहीं होते हैं, जबड़े भी नहीं होते हैं, यानी ना पखने होते हैं ना जबड़े होते हैं, और वयस्क तक नोटोकार्ड पाई जाती है, और वे जो जंतु होते हैं वे एक लिंगी होते हैं। और इसके कुछ प्रमुख जंतुओं की अगर बात की जाए तो पेट्रेमाइजोन लेप्रे है, मिक्सिन हैगमीन है, तो ये इसके प्रमुख जंतु होते हैं। अब चार्ट में देखिए, नैथोस्टोमेटा को दो महावर्गों में बांटा गया है। जो नैथोस्टोमेटा है इसको दो महावर्गों में बांटा गया है, पहला पिसीज महावर्ग और दूसरा महावर्ग टेट्रापोडा। अब ये वर्गीकरण जो किया गया है ये चलन अंगों, श्वसन अंगों और हृदय के आधार पर किया गया है। मतलब नैथोस्टोमेटा को लोकोमोटरी आर्गन, रेस्पिरेटरी ऑर्गन और हार्ट के बेस पर दो महावर्गों में बांटा गया है, दो महावर्गों में, पहला पिसीज और दूसरा टेट्रापोडा। तो चलिए पहले पिसीज वर्ग को समझा देते हैं, फिर टेट्रापोडा को समझाएंगे। तो सबसे पहले पिसीज वर्ग के लक्षण यानी स्पेशल कैरेक्टर्स को समझते हैं। बता दें कि इस महावर्ग में विभिन्न तरह की मछलियों को रखा गया है। जो पिसीज महावर्ग है इसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार की मछलियां रखी गई हैं। चलिए सबसे पहले पिसीज वर्ग के लक्षणों को समझ लेते हैं। तो देखिए, पहला लक्षण है ये जंतु जलीय होते हैं। जितने भी पिसीज वर्ग के जंतु हैं सभी जलीय होते हैं, जल में पाए जाते हैं। और ये अलवणीय यानी फ्रेश वाटर तथा समुद्री दोनों प्रकार के जल में पाए जाते हैं। एक तो अलवणीय जल में यानी फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं और दूसरी समुद्री यानी मैरीन वाटर। मैरीन वाटर का मतलब है समुद्री वाटर का क्या मतलब है, यानी समुद्री जल का क्या मतलब है, लवणीय जल। तो अलवणीय और लवणीय दोनों प्रकार के जल में पाए जाते हैं। फिर अगला पॉइंट है, शरीर सिर, धड़ और पुच्छ में बटा होता है। यानी जो पिसीज वर्ग के जंतु हैं, जो फिशेज हैं, मछलियां हैं, इनका शरीर जो बटा होता है हेड, ट्रंक और टेल में विभेदित होता है, बटा होता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, तैरने के अनुरूप शरीर धारा रेखित होता है। स्ट्रीम्ड लाइंड इनका शरीर होता है। बॉडी कैसी होती है? स्ट्रीम लाइंड होती है, या कह लीजिए कि नौकाकार होती है, नौकाकार, ताकि तैरने में आसानी हो। नेक्स्ट पॉइंट है, इनका शरीर सलकों से ढका होता है, यानी जो इनकी पूरी बॉडी होती है उस पर स्केल्स पाए जाते हैं, स्केल्स, पूरा शरीर स्केल्स से ढका रहता है। नेक्स्ट पॉइंट है, तैरने के लिए जोड़ीदार अंश तथा श्रोणी पखने पाए जाते हैं, ताकि ये जल में तैर सकें। इसके लिए जोरदार, जोरदार अंश, जोड़ीदार नहीं, जोरदार अंश या पेक्टोरल तथा श्रोणी पखने यानी पेल्विक फिन्स पाए जाते हैं। इनके अलावा मध्य पृष्ठीय यानी मीडियन डॉर्सल तथा पुच्छीय पखने भी पाए जाते हैं या कैजुअल फिन्स भी पाए जाते हैं। और इनमें जो अंतः कंकाल होता है जो उपास्थि और अस्थि का बना होता है, यानी कार्टिलेज और बोन का बना होता है। अंतः कंकाल या एंडोस्केलेटन कार्टिलेज और बोन का बना होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, श्वसन क्लोमों द्वारा होता है। मतलब मछलियों में श्वसन कैसे होता है? तो गिल्स के द्वारा होता है, क्लोम्स के द्वारा होता है। और क्लोम पांच से सात जोड़ी होते हैं। कितनी गिल्स पाई जाती हैं? पांच से सात जोड़ी गिल्स पाई जाती हैं, जो खुले रहते हैं या अपर कुलम से ढके रहते हैं। कैसे ढके रहते हैं? अपर कुलम से। नेक्स्ट पॉइंट है, हृदय द्विकक्षीय होता है, यानी हृदय में दो चैम्बर पाए जाते हैं, जबकि मनुष्य में कितने? चार चैम्बर पाए जाते हैं। लेकिन पिसीज वर्ग के जंतुओं में या मछलियों में हृदय द्विकक्षीय होता है, दो कक्ष पाए जाते हैं और इसे वीनस हृदय कहते हैं। दो कक्ष पाए जाते हैं और उसे क्या कहा जाता है? वीनस हार्ट कहा जाता है, वीनस हृदय कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें सिर्फ अशुद्ध रुधिर यानी इम्प्योर ब्लड आता है। अशुद्ध रुधिर मतलब इम्प्योर ब्लड आता है, जो शुद्धिकरण के लिए हृदय के क्लोमों में जाता है और वहां से जो शुद्ध रुधिर है, जो प्योर ब्लड है, वो हृदय में वापस नहीं आता। प्योर वाला हृदय में वापस नहीं आता, कहाँ चला जाता? सीधा शरीर के विभिन्न अंगों में चला जाता है। मतलब रुधिर का परिसंचरण एक पथीय होता है, एक पथीय, इसीलिए इसे वीनस हृदय कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, ये अनियत तापी होते हैं। अनियत तापी मतलब ये कोल्ड ब्लडेड होते हैं। अनियत तापी का क्या मतलब है? कोल्ड ब्लडेड, ठंडे रुधिर वाले जंतु होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, क्रेनियल तंत्रिकाएं दस जोड़ी पाई जाती हैं, यानी इनमें क्रेनियल जो नर्व होती हैं वो दस जोड़ी होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, बाह्य व मध्य कर्ण अनुपस्थित होते हैं। एक तो बाहरी जो कान होते हैं वो नहीं पाए जाते हैं और जो बीच के कान होते हैं वो नहीं पाए जाते हैं, यानी बाह्य और मध्य कर्ण अनुपस्थित, सिर्फ अंतःकर्ण पाए जाते हैं, ओनली इंटरनल ईयर्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, वृक्क मीसोनेफ्रास प्रकार के होते हैं। मीसोनेफ्रास क्या है तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं, यानी किडनी मीसोनेफ्रास टाइप होती है। नेक्स्ट पॉइंट है, निषेचन या फर्टिलाइजेशन आंतरिक या बाह्य प्रकार का होता है, यानी इंटरनल या एक्सटर्नल प्रकार का निषेचन इसमें या फर्टिलाइजेशन पाया जाता है। और नेक्स्ट है, इनकी शिशु अवस्था को फ्राई कहते हैं। शिशु अवस्था को क्या कहा जाता है? फ्राई कहा जाता है, फ्राई। अब ये जो अधिवर्ग पिसीज है इसे तीन classes में बांटा गया है या तीन वर्गों में बांटा गया है कह लीजिए। पहला वर्ग है प्लेकोडर्मी, पहला वर्ग कौन सा है? प्लेकोडर्मी। दूसरा वर्ग है कॉन्ड्रिक्थीज और तीसरा है आस्टिकथ्रीज। तो इनमें से पहला है प्लेकोडर्मी, इसको समझ लेते हैं। देखिए जो प्लेकोडर्मी है इस वर्ग में डेवोनियन से परमीनियन युग तक पाई जाने वाली विलुप्त मछलियां आती हैं। कौन सी? प्लेकोडर्मी के अंतर्गत डेवोनियन से परमीनियन युग तक पाई जाने वाली विलुप्त मछलियां आती हैं, जो विलुप्त हो गई हैं वह मछलियां आती हैं। और ये अलवणीय जल की प्रथम मछलियां थीं। अलवणीय जल यानी फ्रेश वाटर की प्रथम मछलियां थीं। और अगर इसके दूसरे लक्षण की बात करें तो इनके शरीर पर अस्थिल प्लेटों का आवरण पाया जाता था, बोनी प्लेट्स पाई जाती थी इनके शरीर पर, इसीलिए इन्हें कवचित मछलियां कहते थे, कवचित मछलियां। और इनके उदाहरणों को अगर बात की जाए तो डायनेक्थीज है, क्लाइमेटियस है, ये इसके उदाहरण हैं प्लेकोडर्मी के। तो इसमें कौन सी मछलियां आएंगी? डेवोनियन से परमीनियन युग तक पाई जाने वाली विलुप्त मछलियां आती हैं। अब अगर वर्ग कॉन्ड्रिक्थीज को देखा जाए तो कॉन्ड्रिक्थीज शब्द में कॉन्ड्रॉस का अर्थ है कार्टिलेज और इथीज का अर्थ है फिशेस। इस वर्ग में मछलियों में शार्क, रेज, स्केट्स आदि आती हैं। और इनके अगर लक्षणों की बात करें तो बाह्य कंकाल प्लेक्वाइड सल्कों से ढका होता है। जो इस वर्ग की मछलियां हैं इनमें बाह्य जो कंकाल होता है वो प्लेक्वाइड स्केल्स से बना होता है, ढका होता है। और इनका जो पुच्छीय पखना होता है, जो पूंछ का पखना होता है या कार्डुअल फिन्स होता है, वो असममित प्रकार का होता है। और असममित क्या है मैंने कई बार आप लोगों को समझाया है। नेक्स्ट पॉइंट है, पूंछ हेट्रोसर्कल प्रकार की होती है। इनकी पूंछ कैसे होती है? हेट्रोसर्कल प्रकार की होती है। नेक्स्ट है, अंतः कंकाल उपास्थि का बना होता है या कार्टिलेज का बना होता है। नेक्स्ट, क्लोम दरारें गिल स्लिट पाँच से सात जोड़ी पाई जाती हैं और इनमें गिल्स कितनी पाई जाती हैं? पाँच से सात जोड़ी पाई जाती हैं और अपर कुलम अनुपस्थित होता है। इनमें अपर कुलम नहीं पाया जाता है जो ढक्कन होता है ऊपर से। नेक्स्ट पॉइंट है, वायु आशय या एयर ब्लैडर तथा फेफड़े भी नहीं होते हैं। वायु आशय भी नहीं है, फेफड़े भी नहीं है। और आंत्र में एक सर्पिल कपाट होता है, स्पाइरल वॉल्व पाया जाता है आंत के अंदर। नेक्स्ट, हृदय दो वेस्म, एक अलिंद तथा एक निलय में बटा होता है। ऑरिकल और वेंट्रिकल्स में बटा होता है इसका हार्ट। इनके अलावा सिराकोटर यानी साइनस वेनेसस तथा कोनस आर्टियोसस भी होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, इन मछलियों में सिर की पृष्ठ सतह पर एम्पुला ऑफ लॉरेंजनी स्थित होती है। जो कॉन्ड्रिक्थीज की मछलियां होती हैं, फिशेस होती हैं, इन मछलियों की जो पृष्ठ सतह होती है, जो डॉर्सल साइड होती है, उसमें एम्पुला ऑफ लॉरेंजनी स्थित होता है और ये तापग्राही होते हैं, तापग्राही। नेक्स्ट पॉइंट है, जनन वाहिनियां यानी गोनोडक्ट अवस्कर या क्लोएका में खुलती हैं। और नर में मैथुन अंग जो होता है, जो कॉपुलेटरी आर्गन्स होता है, मतलब क्लास्पर्स पाए जाते हैं। नर में क्या पाया जाता है? मैथुन अंग पाया जाता है या क्लास्पर्स पाए जाते हैं। और नेक्स्ट, ये अंडयुज होते हैं, अंड जरायुज होते हैं, अंडयुज भी होते हैं या अंड जरायुज भी होते हैं। और अगर इसके उदाहरण की बात करें कि कॉन्ड्रिक्थीज में कौन कौन सी मछलियां आती हैं, तो स्कोलियोडॉन आती है, जिसे कुत्ता मछली के नाम से जाना जाता है, डॉग फिश कहा जाता है स्कोलियोडॉन को। और स्फरना यानी हथौड़ा शीर्ष शौक भी इसी के अंतर्गत आता है। टारपीडो, टारपीडो को विद्युत रे के नाम से जाना जाता है या इलेक्ट्रिक फिश कहा जाता है। ट्राइगॉन स्ट्रिंग या डंक रे कहते हैं, स्ट्रिंग या डंक रे। पेस्टिस यानी आरामीन और राइनोबेटस यानी गिटार मीन और स्टोगोस्टोमा टाइगर शार्क आदि इसके अंतर्गत मछलियां आती हैं। और आपको बता दें कि जो काइमेरा है, काइमेरा ये उपास्थिल तथा अस्थिल मछलियों के बीच की कड़ी है। काइमेरा क्या है? उपास्थिल और अस्थिल मछलियों के बीच की कनेक्टिंग लिंक है, कड़ी है। चलिए अब आस्ट्रिक्थीज वर्ग को देख लेते हैं, इसके लक्षणों को। तो पहला लक्षण है, इस वर्ग की मछलियां अलवणीय तथा समुद्री जल में पाई जाती हैं, यानी फ्रेश वाटर और मैरीन वाटर दोनों में पाई जा सकती हैं। फिर अगला है, इनका बाह्य कंकाल जो होता है, जो एक्सोस्केलेटन होता है, ये गनॉइड, टेनॉइड या चक्राभ प्रकार के शल्कों का बना होता है। गनॉइड, टेनॉइड या चक्राभ प्रकार के शल्कों का। नेक्स्ट पॉइंट है, इनका पुच्छीय पखना या कॉडल फिन्स होमोसर्कल या डाइफेसर्कल प्रकार का होता है। जो पुच्छीय पखना होता है, कॉडल फिन्स होता है, वो होमोसर्कल या डाई सर्कल प्रकार का होता है। नेक्स्ट है अंतः कंकाल या एंडोस्केलेटन अस्थियों का बना होता है। इनका अंतः कंकाल कैसे बना है? तो अस्थियों का बना है, बोन्स का बना होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, क्लोम दरारें चार जोड़ी होती हैं, गिल्स स्लिट चार जोड़ी पाई जाती हैं जो अपर कुलम से ढकी रहती हैं, यानी इनमें अपर कुलम पाया जाता है। नेक्स्ट, सहायक श्वसन अंग यानी एसेसरी रेस्पिरेटरी ऑर्गन या वायु आशय यानी एयर ब्लैडर प्रायः उपस्थित होते हैं या पाए जाते हैं, जो जल स्थैतिक संतुलन बनाए रखने में सहायता करते हैं, हाइड्रोस्टैटिक संतुलन बैलेंस्ड बनाते हैं। नेक्स्ट, आंत में सर्पिल कपाट नहीं होता है, स्पाइरल वॉल्व इसमें नहीं पाया जाता है, जबकि कॉन्ड्रिक्थीज में पाया जाता था। नेक्स्ट, जनन वाहिनियां अलग अलग जनन छिद्रों या जेनाइटल ऑपरेचर के द्वारा बाहर खुलती हैं। नर में मैथुन अंग अनुपस्थित होता है, नहीं पाया जाता है। और निषेचन बाह्य प्रकार का होता है या एक्सटर्नल प्रकार का होता है, एक्सटर्नल टाइप होता है। अगर आस्ट्रिक्थीज के उदाहरणों को देखा जाए तो लेबियो है यानी रोहू, कटला यानी कॉर्प, एसीपेंसर स्ट्रेजियन है, एमिया धनुष मछली है, ऐसे ही गार पाइक, कैट फिश, ईल, समुद्री घोड़ा है, उड़न मछली, चूसक मछली, चपटी मछली, जीवित जीवाश्म, पाइप मीन और मच्छर मीन आदि मछलियां इसके अंतर्गत आती हैं। अब जो पिसीज वर्ग है इसमें अगर रोहू का वर्गीकरण देखा जाए, क्लासिफिकेशन देखा जाए तो जगत प्राणी, उपजगत बहुकोशिकीय प्राणी, समुदाय कार्डेटा, समूह क्रेनिएटा, उपसमूह नैथोस्टोमेटा, महावर्ग पिसीस, वर्ग आस्ट्रिक्थीस और वंश लेबिया हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर समुद्री घोड़ा या हिप्पोकैम्पस का वर्गीकरण देखा जाए तो जगत प्राणी, उपजगत बहुकोशिकीय प्राणी, समुदाय कार्डेटा, समूह क्रेनिएटा, उपसमूह नैथोस्टोमेटा, महावर्ग पिसीज, वर्ग ऑस्ट्रिक्थीज और वंश हिप्पोकैम्पस हो जाएगा। आशा है आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।